पूरी दुनिया में फुटबॉल देखने वाले 3.5 बिलियन लोग हैं, जो इसको दुनिया का सबसे बड़ा आउटडोर गेम बना देती है। अब 2022 में वर्ल्ड कप होने वाला फुटबॉल का, जिसको होस्ट करेगी Qatar. Qatar देश इसको होस्ट करेगा। जब से यह अनाउंस हुआ है कि Qatar देश वर्ल्ड कप होस्ट कर रहा है, तब से लेकर अब तक लगातार ये देश कंट्रोवर्सी में है। ऐसा देश जिसकी टीम ने कभी वर्ल्ड कप में क्वालिफाई तक नहीं किया, वो देश कैसे इतने बड़े टूर्नामेंट को होस्ट कर सकता है? इसके लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर इस देश में बन रहा है, उसके लिए जो माइग्रेंट वर्कर्स काम कर रहे हैं, उनके साथ जानवरों जैसा बर्ताव क्यों हो रहा है, उनके पासपोर्ट क्यों छीने जा रहे हैं, आज की इस वीडियो में हम यही जानने की कोशिश करेंगे। दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Social Talks By Gourav. बिना समय गवाए शुरू करता हूं मैं आज की इस वीडियो को। 2010 में फीफा ने यह अनाउंस कर दिया था कि 2020 के वर्ल्ड कप Qatar में होंगे। अब इस वर्ल्ड कप के लिए Qatar ने कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया है, जिसमें शामिल है 7 नए स्टेडियम इन्होंने बनाए हैं, एक नया एयरपोर्ट इन्होंने बनाया है, मेट्रो लाइन इन्होंने नई बिछाई है, नए रोड बनाए हैं। इस इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करने के लिए जो माइग्रेंट वर्कर्स के साथ ये बर्ताव कर रहे हैं वो क्यों हो रहा है और क्या वो बर्ताव ये देश कर रहा है, आइए एक बार उस पर हम नजर डालते हैं। 2016 में ह्यूमन राइट्स और एमनेस्टी इंटरनेशनल ने Qatar पर यह इल्जाम लगाया कि यहां पर काम कर रहे प्रवासी मजदूर 30,000 के करीब माइग्रेंट वर्कर्स के पासपोर्ट छीन लिए गए, बगैर सैलरी के उन्हें काम करवाया जा रहा है और जहां वो रहते हैं, जहां उनकी रहने की जगह है, वो जगह नर्क से भी बेकार है। एक साल बाद यानी 2017 में Qatar गवर्नमेंट ने एक नया रूल पास किया। उस रूल के अंडर माइग्रेंट वर्कर्स के जो वर्किंग आवर्स थे उनको कम किया गया और जहां ये रह रहे थे उस जगह को भी इंप्रूव किया गया। लेकिन 2021 में जब ह्यूमन राइट्स वॉच की रिपोर्ट आई तो उसमें यही सामने आया कि अब भी वहां सिचुएशन सुधरी नहीं है, कोई इंप्रूवमेंट वहां पर नहीं हुआ है, जैसा पहले था वैसा ही वहां पर चल रहा है। 2021 में गार्जियन ने एक आर्टिकल छापा और उसमें यह दिखाया गया कि लगभग 6,500 माइग्रेंट वर्कर्स की वहां काम करते करते मौत हो गई है। कोई हाइट से गिर गया, किसी का हार्ट फेल हो गया, किसी के साथ कुछ हो गया, बुरा बर्ताव लोगों के साथ किया जा रहा है, उन्हें ढंग से न्यूट्रिशियस फूड नहीं दिया जा रहा है। हालांकि Qatar गवर्नमेंट ने इसको बिल्कुल मना कर दिया कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ, जानबूझकर ये डाटा ज्यादा दिखाया जा रहा है। बांग्लादेश के रहने वाला ये व्यक्ति, इसके कमरे में पानी भर गया और उसके कमरे में नंगी तारे थी, वो नंगी तारे पानी के कांटेक्ट में आई और उसे करंट लग गया और उसने अपनी जान गंवा दी। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने भी ये कंफर्म किया कि जो डाटा गार्जियन ने दिखाया है वो डाटा बिल्कुल सही है, जो डाटा Qatar गवर्नमेंट दिखा रही है वो गलत है, वो कम है।
लेबर एसोसिएशन ने यह भी बताया कि जिन जिन व्यक्तियों की मौत ज़्यादा काम करने से हुई, ज़्यादा काम करने की वजह से उनका हार्ट फेल हो गया, किडनी फेलियर उन्हें हो गया, रेस्पिरेटरी सिस्टम में उनके दिक्कत आ गई, लंग्स उनका काम करना बंद कर गया, कोई हाइट से गिर गया, उसको जब ले जा रहे थे एम्बुलेंस में उसकी मौत हो गई, तो इन सारी डेथ्स को Qatar गवर्नमेंट ने नेचुरल डेथ घोषित कर दिया। हालांकि ये नेचुरल डेथ नहीं है, ये वो डेथ है जो काम करने की वजह से लोगों की हो रही थी, लेकिन Qatar गवर्नमेंट ने इस डाटा के साथ छेड़छाड़ की और पूरी दुनिया के सामने ये डाटा नहीं रखा। लेकिन इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने the guardian के थ्रू ये बताया कि Qatar में लगभग 500 ऐसे वर्कर हैं जिन्हें बहुत सीवियर इंजरी है, जिनका इलाज अभी अस्पतालों में चल रहा है, और लगभग 36,000 मजदूर ऐसे हैं जिन्हें छोटी मोटी चोट लगी हुई है, किसी का हाथ टूटा हुआ, किसी का पैर टूटा हुआ है, किसी का सर फटा हुआ है। ऐसे 36,000 लोग Qatar में काम कर रहे हैं। दोस्तों अब बात यह है, ऐसा बर्ताव हो क्यों रहा है? 2010 में फीफा ने यह अनाउंस किया था कि हम Qatar में जो वर्ल्ड कप होंगे वो कराएंगे। अब इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना था तो मजदूर तो चाहिए थे। अब Qatar की गवर्नमेंट का हो सकता है बर्ताव उनके प्रति अच्छा ना हो, इसीलिए लोग वहां से भागना चाह रहे हों और इसीलिए सरकार ने उनके पासपोर्ट छीन लिए हों। अब सबसे बड़ा और सबसे अहम सवाल यह है कि इस देश को होस्टिंग मिल कैसे गई? Qatar की फुटबॉल की हिस्ट्री उतनी ही कम है जितनी हमारे मोदी जी ने पावर में आने के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई है। बिल्कुल मिनिमल है, है ही नहीं एक तरीके से आप कह सकते हैं, बहुत कम है। और ये ऐसा देश है जिसकी टीम कभी भी वर्ल्ड कप में क्वालिफाई नहीं किया है जिसने, और फाइनल, सेमीफाइनल और कप जीतना तो बहुत दूर की बात है। अब ऐसे देश को ये होस्टिंग मिल कैसे गई? पहले मैं आपको होस्टिंग का प्रोसेस बता देता हूं कैसे होता है। जो फीफा एग्जीक्यूटिव कमेटी है उसके अंडर वोटिंग होती है बैलेट पेपर से। जैसे पुराने टाइम में हमारे यहाँ पर इलेक्शन हुआ करते थे ना, बैलेट पेपर से पर्चियां डाली जाती थी, ऐसे ही होस्टिंग का भी इलेक्शन होता है, एक तरीके से वोटिंग होती है। जिस देश को ज्यादा वोट मिलेंगे उसको ये होस्टिंग दे दी जाएगी। अब इल्जाम ये लगाया जा रहा है कि Qatar सरकार ने फीफा के ऑफिशियल्स को रिश्वत दी है और उनके वोट खरीद लिए हैं ताकि वो उनके फेवर में वोट करे और उन्हें ये होस्टिंग मिल जाए। 2021 में अमेरिका ने 3 फीफा के ऑफिशियल्स पर यह इल्जाम भी लगाया था कि इन्होंने Qatar सरकार से पैसे लिए हैं और पैसे लेकर इन्होंने उन्हें होस्टिंग दे दी है। हालांकि इसका भी कोई ठोस सबूत सामने नहीं आया है। आप भी अगर फुटबॉल देखते होंगे तो एक बार आपके दिमाग में भी जरूर आया होगा कि Qatar, Qatar ही क्यों, और भी काफी देश हैं, जापान है, ऑस्ट्रेलिया है, अमेरिका है, ये वो देश हैं जो सक्सेसफुली इस टूर्नामेंट को करा सकते हैं, लेकिन Qatar को इसकी होस्टिंग दे दी गई। हालांकि इसका भी कोई सबूत सामने नहीं आया है कि Qatar ने ब्राइब दी है या नहीं, रिश्वत दी है या नहीं। सबूत जैसे ही आएगा इतना तो हो सकता है शायद ये वर्ल्ड कप खत्म भी हो जाए। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। हमें सपोर्ट करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं। जल्दी मिलूंगा मैं आप लोगों से अगली किसी वीडियो के साथ। ऐसा कंटेंट हम आप तक पहुंचाते हैं जो आपको ज्ञान दे सके और देश की बिकी हुई मीडिया से परेशान है तो हमें सपोर्ट जरूर कीजिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।